हेलो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर फोर के क्वेश्चन नंबर 4.1 की। क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक्सप्लेन करना है formation of chemical bond, explain the formation of a chemical bond, यानी केमिकल बॉन्ड कैसे बनता है और क्यों बनता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम समझेंगे कि केमिकल बॉन्ड की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है, एलिमेंट्स को केमिकल बॉन्ड की ज़रूरत क्यों पड़ने वाली है। ठीक है, देखिए, under normal conditions no other element exist as an independent atom in nature. कोई भी जो एटम होता है वो नॉर्मल कंडीशन में इंडिपेंडेंटली नहीं रहता है एटॉमिक फॉर्म में, नोबेल गैस को छोड़कर। नोबेल गैस जो होती है, हीलियम, नियॉन, आर्गन हो गए, ये सब क्या होते हैं, ये फ्री स्टेट में भी एटॉमिक फॉर्म में रहते हैं नेचर में। ठीक है, नॉर्मल कंडीशन पर। ऐसा क्यों होता है? तो कोसेल और लुईस बताते हैं कि assume that inert gas has in has complete octet, यानी इनका जो ऑक्टेट है वो क्या है, कंप्लीट है, जो कि एक स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट है। वो एक क्या हो गया, एक स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट हो गया। किसने बताया? कोसेल और लुईस ने। इसीलिए बाकी सभी एलिमेंट जो जद्दोजहद कर रहे हैं वो इनर्ट गैस का इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट पाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, क्यों? इससे क्या होगा, इनर्ट गैस का इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट आ जाएगा तो क्या होगा, उसे समझते हैं। In order to become more stable, ज्यादा स्टेबल होने के लिए क्या करते हैं, एलिमेंट फॉर्म्स बॉन्ड, ये बॉन्ड बनाते हैं। इससे होता ये है कि energy bonding in nature's way of lowering the energy of the system to attain stability. ये सिस्टम की एनर्जी क्या कर देती है, घटा देती है। देखिए जब भी एनर्जी घट जाएगी तो सिस्टम ज्यादा स्टेबल होगा। जिस सिस्टम की एनर्जी जितनी कम होगी वो सिस्टम उतना ज्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा। और सिस्टम क्या हो जाता है हमारा, ज्यादा स्टेबल हो जाता है। एक तो ये रीजन हुआ। दूसरा रीजन देखिए, and atom achieve stable octet when linked by bond. और एटम जो होता है वो स्टेबल ऑक्टेट प्राप्त कर लेता है, कंप्लीट कर लेता है ऑक्टेट, इनर्ट गैस जैसा इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट प्राप्त कर लेता है जब वो बॉन्ड बनाता है। ठीक है, तो पहले पार्ट में हमने समझा कि एटम बॉन्ड क्यों बना रहे हैं। पहले समझा कि एलिमेंट एटम जो थे एटॉमिक फॉर्म में, एलिमेंट एटॉमिक फॉर्म में नेचर में फ्री स्टेट में नहीं रह पा रहे थे। क्यों नहीं रह पा रहे थे? क्योंकि जबकि इनर्ट गैस रह पा रहे थे। इनर्ट गैस में कम, ऑक्टेट कंप्लीट था, तो ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए क्या करेंगे, बॉन्ड बनाएंगे। सेकंड फायदा ये होगा कि एनर्जी घट जाएगी, जिससे सिस्टम ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो ये हमने समझा कि बॉन्ड क्यों बनाते हैं। अब समझते हैं केमिकल बॉन्ड होता क्या है। तो ये दरअसल क्या है, द अट्रैक्टिव फोर्स है। ये एक तरीके का क्या है, अट्रैक्टिव फोर्स है जो कि बांधे रखता है कॉन्स्टिट्यूएंट्स को, जो फॉर्म करते हैं मॉलिक्यूल या कंपाउंड, उनको बांधे रखता है together in different chemical species is called a chemical bond. अलग अलग केमिकल स्पीसीज में, कंपाउंड मॉलिक्यूल्स में क्या करता है, ये एक तरीके का अट्रैक्टिव फोर्स है जो उन कॉन्स्टिट्यूएंट्स को, एटम या आयंस को बांधे रखता है। ठीक है, अब कितने तरीके का बॉन्ड हो सकता है उसे समझते हैं। अगर मान लीजिए बॉन्ड बन रहा है कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनों का कंप्लीट ट्रांसफर हुआ जा रहा है, बॉन्ड बन रहा है, ऐसे बॉन्ड को कहते हैं आयनिक बॉन्ड या फिर इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। अब देख लेते हैं एक बार, थोड़ा सा हम छोटा सा देखेंगे, ज़्यादा नहीं देखेंगे क्योंकि हमसे सिर्फ पूछें केमिकल बॉन्ड होता क्या है, ठीक है, फॉर्मेशन बताना उसे। तो क्या कहेंगे हम लोग उसे, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। अगर इलेक्ट्रॉनों का कंप्लीट ट्रांसफर हो जाए, देखिए इलेक्ट्रॉनों का कंप्लीट ट्रांसफर कैसे हो सकता है। देखिए जैसे मान लीजिए हम लोग NaCl का फॉर्मेशन देखते हैं, तो Na हम जानते हैं, Na का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 11 होता है। अगर हम देखें तो one S two, two S two, two P six और थ्री एस वन इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। कोसेल और लुईस अगर देखेंगे इसे तो क्या बताएँगे, आठ होने चाहिए। आठ कैसे कर सकता है, दो तरीके हैं, या तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, सात और आ जाए, थ्री पी भी बना लो और सात और आ जाए इलेक्ट्रॉन, या फिर ये एक इलेक्ट्रॉन दे दे। इजी मेथड कौन सा है, एक इलेक्ट्रॉन दे दे। तो सोडियम क्या करता है, बड़ी जल्दी एक इलेक्ट्रॉन देने के लिए आतुर रहता है, ठीक है। जबकि हम बात करें अगर क्लोरीन की, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है सेवनटीन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three P five. अब देखिए इसके आउटर शेल में कितने हैं, पाँच दो सात, आठ पूरे करने के लिए क्या चाहिए इसको, एक इलेक्ट्रॉन ले ले, या फिर सातों इलेक्ट्रॉन क्या कर दे, डोनेट कर दे। इजी कौन सा है, एक इलेक्ट्रॉन ले ले। तो क्लोरीन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सात, एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात। सोडियम के पास कितने हैं आउटर शेल में, एक इलेक्ट्रॉन। सोडियम क्या करता है, अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट कर देता है। इससे फायदा ये होता है, सोडियम जब एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा तो इसके पास देखिए यहाँ पर कितने हो जाएँगे, छः दो आठ इलेक्ट्रॉन, और क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है। जब ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो इसके पास क्या फायदा हो जाएगा, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, सात। इससे होता है ये Na के ऊपर प्लस, Cl के ऊपर माइनस आ जाता है और ये दोनों एक अट्रैक्शन से जुड़ जाते हैं। उस बॉन्ड को कहते हैं, सिंस आयनों के बीच बनना है तो आयनिक बॉन्ड कहेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से जुड़ जाएँगे इसलिए कहेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड, ठीक है, या फिर इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। समझ में आया, ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड, या फिर हम लोग क्या बोलेंगे इसे, आयनिक बॉन्ड कहेंगे। इसमें इलेक्ट्रॉनों को क्या हो गया, कंप्लीट ट्रांसफर हो गया, इलेक्ट्रॉन पूरा पूरा उड़ के कहाँ चला गया, क्लोरीन के पास, सेल माइनस और अट्रैक्शन फोर्स से दोनों आयन जुड़ गए, आयनिक बॉन्ड हो गया, ठीक है। दूसरा बॉन्ड समझते हैं हम लोग। दूसरा बॉन्ड क्या हो सकता है, या फिर इलेक्ट्रॉनों का क्या हो, bond form by equal number of sharing of electrons known as covalent bond. इलेक्ट्रॉनों की इक्वल शेयरिंग हो तब जो बॉन्ड बनेगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड कहेंगे। देखिए जैसे मान लीजिए क्लोरीन है, सी एल टू हम देखें, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, seventeen, one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी फाइव। दूसरा भी क्लोरीन यही होगा, one S two, two S two, two P six, three S two और three P five. Outer shell में कितने इलेक्ट्रॉन है, सात, इसके पास भी कितने हैं, सात।
ये रहे इसके पास सात, ये रहे इस क्लोरीन के पास भी, इसको ऐसे क्रॉस से दिखा दीजिए, इसके पास भी कितने हो गए? सात। अभी क्या करेंगे ये एक एक इलेक्ट्रॉन की क्या कर लेंगे? शेयरिंग। देखिए एक इलेक्ट्रॉन इसने करा, एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, शेयरिंग कर ली। इससे फ़ायदा ये हो गया, ये रहे इनके पास बचे कितने इलेक्ट्रॉन? छः। एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ली। जब शेयरिंग करी तो इसके पास भी आठ हो गए, दो दो चार दो छः दो आठ। इसने भी शेयरिंग करी तो इसके पास भी आठ हो गए, दो दो चार दो छः दो आठ। ठीक है, तो इस प्रकार जो इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग से बॉन्ड बनेगा, इक्वल शेयरिंग से इलेक्ट्रॉनों की, उसे कहेंगे हम लोग कोवैलेंट बॉन्ड। ठीक, एक थर्ड टाइप का और बॉन्ड होता है। अगर मान लीजिए bond formed by unequal sharing of electron, इलेक्ट्रॉनों की अनइक्वल शेयरिंग हो, मतलब both electrons are shared by one atom, किसी एक एटम द्वारा इलेक्ट्रॉन शेयर किए जा रहे हो, जो शेयर कर रहा होगा उसे कहेंगे डोनर एटम, और उस दूसरे वाले एटम को कहेंगे जो एक्सेप्ट कर रहा कर रहा होगा उसे कहेंगे एक्सेप्टर। ठीक है, such bond known as coordinate bond, ऐसे बॉन्ड को हम लोग कहेंगे कोऑर्डिनेट बॉन्ड। जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए बी एफ थ्री है, तो बी एफ थ्री में क्या होगा, ये है बी एफ थ्री, इसके बाद कितने इलेक्ट्रॉन, दो दो चार, ये दो दो चार और दो छः, छः इलेक्ट्रॉन है। जबकि अगर हम लोग अमोनिया देखें, यहाँ पे दो दो चार दो छः, नाइट्रोजन के पास ये क्या होते हैं, एक लोन पेयर, दो आठ। नाइट्रोजन क्या करता है, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन बोरान को दे देता है। ठीक है, इसमें क्या हुआ, दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया। अब बोरान के पास क्या हो गया, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इसने शेयर कर लिया। लेकिन ये शेयरिंग कैसी शेयरिंग है, अनइक्वल शेयरिंग है। इलेक्ट्रॉन जो है वो अनइक्वली आए हैं, मतलब सिर्फ एक एटम द्वारा आए। तो दे कौन रहा है, नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन हो गया डोनर, बोरान ले रहा है, बोरान क्या हो गया, एक्सेप्टर। और ऐसे बॉन्ड को हम लोग दिखाते हैं एरो से। तो ये बॉन्ड कौन सा बन गया, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया। तो ये होता है केमिकल बॉन्ड। हमने केमिकल बॉन्ड को समझाया। होपफुली आपको सोल्यूशन समझ में आया हो। समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।